तो आज मैं तुम्हें प्रॉपर आंसर दूंगा कि vandal या फिर phantom में से कौन सा बेटर है। एंड यहाँ पर मैं तुम्हें वो फालतू आंसर नहीं देने वाला जो कि हर कोई देता है, which is it depends. Like ऐसा कुछ नहीं है कि डिपेंड करता है। मैं तुम्हें एक सीधा आंसर दूंगा, लेकिन पहले हम लोग बात करते हैं इसकी मेन चीज़ों के बारे में जो कि इन दोनों को डिफरेंट बनाती है। क्योंकि अगर मैंने आंसर भी दे दिया तो उसका कोई मतलब नहीं है जब तक मैं तुम्हें एक्सप्लेन नहीं करूँ कि वो कैसे काम करती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। एंड मैं तुम्हें सबसे पहले बताता हूँ कि Vandal and Phantom both gun cost करता है बिल्कुल same price which is 2900 and उसके तुम किसी भी मैच में कभी भी ले सकते हो। एंड इसको मोस्टली प्लेयर्स यूज करते हैं throughout the whole game, but इसका जो डैमेज का स्टाइल है वो बहुत ही ज्यादा डिफरेंट है। एंड अगेन मैं तुम्हें नंबर्स नहीं बताने वाला because वो फालतू होते हैं, तो मैं तुम्हें सीधा बताता हूँ। अगर एक बंदा तुम्हारे सामने खड़ा है विथ फुल शील्ड, then तुम vandal से उसको वन शॉट हेड पे मार दोगे तो वो मर जाएगा। एंड बॉडी के लिए तुम्हें 4 बुलेट शूट करनी पड़ेगी जो कि हर एक डैमेज 40 करती है। एंड लेग में और भी ज्यादा वीक है, मतलब तुम्हें 5 से 6 बुलेट हिट करनी पड़ेगी। एंड अगर यही सेम बंदा अगर किसी ऑब्जेक्ट के पीछे है then तुम्हें इसको डैमेज करने के लिए और ज्यादा बुलेट्स हिट करनी पड़ती है because of this wall bang. And इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, you can check it out, link is in the description. And अगर बात करें हम लोग phantom की, तो इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है। तो जो पहले की मैंने प्रॉपर्टीज बताई वो सारी चीजें सेम है, लेकिन अगर बंदा 15 मीटर से दूर हो जाता है then समझ लो तुम वन शॉट उसको नहीं मार सकते हो। एंड अगर वो 30 से दूर हो गया then तुम बॉडी एंड लेग पे तो मारना और भी ज्यादा मुश्किल हो जाता है। So this is the only main reason जिसकी वजह से काफी सारे लोग phantom की जगह vandal में स्विच कर जाते हैं। लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि phantom के भी काफी सारे पॉजिटिव चीजें हैं जो कि मैं तुम्हें अभी बताने वाला हूँ। रिकॉल आता है जब तुम थोड़ा सा स्प्रे कर दिए उसके बाद तुम देख रहे हो गन यहाँ से वहां भाग रही है, तो इस चीज को संभालने को बोलते हैं रिकॉल कंट्रोल करना। और vandal या ऐसी गन है जिसका रिकॉल कंट्रोल करना बहुत ज्यादा मुश्किल है valorant में। ये यहाँ से वहां कब चले जाती कुछ पता ही नहीं चलता यार। बट यहाँ पर phantom खेल जाता है क्योंकि इसका रिकॉल कंट्रोल करना काफी ज्यादा ईजी है एंड जिसको तुम इजीली स्प्रेड कर सकते हो बंदे के ऊपर। हाँ, अगर हेड पे नहीं भी लगा तो तुम बॉडी पे एम करके डेफिनेटली उसको मार सकते हो। नेक्स्ट चीज है जो कि phantom को अगेन एडवांटेज देता है वो ये है उसका स्पीड एंड मैगजीन। सो अगर हम डायरेक्टली vandal और phantom को कंपेयर करें तो vandal में तुम्हें मिलता है 25 बुलेट्स एंड phantom में मिलता है तुम्हें 30 bullets which is 5 more bullets. अब ये सुनने में तो नंबर कम लग रहा होगा बट तुम्हें नहीं पता कि कितनी बार होता है कि बुलेट्स खत्म हो जाते हैं, बट बंदा तुम्हारे सामने होता है तो वो तुम्हें पहले ही मर जाता है। एंड ना ही सिर्फ ये, एक और चीज होती है which is speed. तुम्हें से बहुत लोगों को नहीं पता बट vandal की जो बुलेट स्पीड है ना वो एक्चुअली कम है phantom से। मतलब कि अगर दोनों पर्सन ने एक साथ शूट किया तो सबसे पहले vandal वाला ही मरेगा because उसकी बुलेट स्लो गई थी phantom के मुकाबले। तो मेन क्वेश्चन यहाँ पर आता है कि भाई शूट कैसे करे। तो vandal की शूटिंग के लिए तुम्हारे पास दो स्टाइल है, एक होता है टैप एंड एक होता है ब्रस्ट। टैपिंग में बस तुम्हें ट्राई करना है कि तुम किसी तरह उसके हेड पे क्लिक करते रहो एंड उसके तुम्हें बार बार रुक रुक के शूट करना पड़ेगा। एंड ब्रस्ट में तुम्हें 3 से 5 बुलेट बस शूट करना पड़ता है एंड then hold करके वापस से शूट करना होता है, जिससे क्या होगा तुम्हारा स्प्रे पैटर्न खराब नहीं होगा एंड कोई रिकॉल भी नहीं आएगा तो तुम आराम से एम कर सकोगे। वहीं phantom में तुम्हें ब्रस्ट और उसकी जरूरत नहीं पड़ती, तुम सिंपली स्प्रे भी करोगे तो बहुत चांसेस है कि बंदे में लग जाएगा। और अगर तुम क्राउच करके रहोगे तो और ज्यादा स्प्रे करने में हेल्पफुल होती है।
तो ये तो एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका है हमारा रन एंड गन करना, मीन्स कि तुम्हें बस भागते भागते बंदे को पकड़ना है। एंड ये तुम नॉर्मली तब कर सकते हो जब तुम्हें 100% पता है कि बंदे के पास कोई ढंग की गन नहीं है या फिर वो किसी चीज़ के पीछे छुपा हुआ है, तब उसको तुम भागते भागते पकड़ सकते हो। बट भाई सेम चीज़ vandal के साथ मत करना, वो बहुत हार्ड है कंट्रोल करने में। नेक्स्ट स्टेप है phantom की साइलेंसर की। अब ये जो तुम टिप पे यहाँ पर देख रहे हो ना कुछ लगा हुआ है, ये कोई फेक चीज़ नहीं है जो कि राइट वाले ने ऐसे टाइम पास के लिए बना दी। इसका असल में दो पर्पज है। पहला, ये जो साइलेंसर है ना, ये थोड़ा सा आवाज़ को और ज़्यादा कम कर देता है ताकि अगर कोई बंदा कोई दूर साइड पे है तो उसको कम सुनाई देगा। एंड दूसरी ये चीज़ है कि जब तुम और तुम्हारे दुश्मन के बीच में एक स्मोक रहता है एंड अगर वो phantom से शूट करता है then भाई तुम्हें पता ही नहीं चलेगा कि वो कहाँ से बुलेट आई है। बट वहीं अगर बंदा vandal लेके बैठा है एंड तब वो शूट करता है तब तुम क्लियरली देख सकते हो कि बुलेट कहाँ जा रही है एंड उसके अकॉर्डिंग तुम पता कर सकते हो कि बुलेट लेफ्ट से आ रही है कि राइट से, एंड उसको तुम फिर मार सकते हो। तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है जो कि मुझे लगता है जो कि सिर्फ phantom वालों को ही मिला है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो कि तुम्हें जनरल में यहाँ पर मिल जाएगी। ये चीज़ मेरे में ऑफ थी तो मुझे पता नहीं था, बट जब मैंने ऑन की तो मुझे रियलाइज हुआ ये कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसको ऑन करने पे देख सकते हो कि तुम्हारी बुलेट असल में कहाँ पर जा रही है। बट वहीं अगर ये ऑफ रहता है तो तुम देख सकते हो तुम्हारी बुलेट कहाँ जा रही है, तुम्हें आइडिया ही नहीं लगेगा। तो अगर तुम vandal ज्यादा चलाते हो तो तुम्हें इसको ऑन रखना चाहिए ताकि तुम्हें इजीली पता चल जाए कि तुम कहाँ पर एक्जैक्टली स्प्रे कर रहे हो एंड ये सच में बहुत ज्यादा यूजफुल है। नेक्स्ट है हमारा पिक रेट के ऊपर। तो एक मेन चीज डिपेंड करती है जब तुम vandal या phantom से चूज करते हो, वो ये है कि तुम कहाँ एक्जैक्टली जा रहे हो एंड तुम्हारा क्या ऑब्जेक्टिव है। तो समझाने के लिए, अगर तुम आइस बॉक्स पे जा रहे हो एक ही तरफ तो तुम्हारा ऑब्जेक्टिव है कि तुम्हें प्लांट करना है एंड तुम एक्जैक्टली जा रहे हो एक छोटे से टाइट एंगल वाली जगहों पर, तो तुम्हें यहाँ पर क्लियरली phantom लेना चाहिए क्योंकि वो छोटे एंगल्स के लिए काफी अच्छा है एंड वो ज्यादा फास्ट भी शूट करता है। एंड वहीं अगर तुम बी की तरफ जाते हो तो यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही लॉन्ग रेंज फाइट है, तो यहाँ पर vandal काम का आता है क्योंकि vandal कितने भी दूर से वन टैप मारोगे तो हेड पे मरेगा। वहीं phantom में तुम कितनी भी कोशिश कर लो वन टैप में तो बंदा नहीं मरने वाला है। तो पहली चीज क्लियर हो गई कि एग्जैक्टली कहाँ पर जाना है एंड दूसरा हमारा ऑब्जेक्टिव। सो let's say तुम हेवन मैप पे हो एंड तुम्हारा ऑब्जेक्टिव है कि तुम्हें डिफेंड करना है, then तुम्हें यहाँ पर phantom खेलनी चाहिए क्योंकि अल्टीमेटली तो वही तुम्हारे पास आ रहे हैं ना, तो जो पास के एंगल से तुम्हें सिर्फ उन पे फोकस करना है। वही मान लो तुम सी पे हो एंड तुम्हारा ऑब्जेक्टिव है बॉम्ब को प्लांट करना है एज अ अटैकर, तो तुम्हें यहाँ पर लॉन्ग रेंजेस के ऊपर ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पर तो तुम फाइट करोगे एंड प्लांट होने के बाद जब तुम वापस से पीछे आओगे ना तो तुम्हें लॉन्ग रेंज फाइट पे ही ज्यादा फोकस करना पड़ेगा एंड सो यहाँ पर vandal ज्यादा काम आती है। लेकिन यहाँ पर एक तीसरा सजेशन भी है जैसे कि एसेंट हो गया, यहाँ पर ए एंड बी दोनों साइड में ही क्लोज एंगल्स हैं तो उन दोनों एरियाज में तुम्हें phantom यूज करना चाहिए। लेकिन अगर तुम मिड पे खेलते हो एंड तुम्हें मिड होल्ड करना है मेन, फिर तो तुम vandal ही चलाओ क्योंकि वही एक वन टैप देने वाला है यहाँ पर। नेक्स्ट अप मुझे बहुत फनी लगता है इस चीज देख के कि तुम में से बहुत सारे लोग valorant के टूर्नामेंट देखते हैं एंड उसमें से ये सोचते हैं कि यहाँ पर सब लोग vandal खेल रहे हैं तो मतलब मुझे भी vandal ही खेलना चाहिए and that is like the worst answer भाई, क्योंकि मैं तुम्हें समझाता हूँ क्यों। तो the reason ये लोग vandal इसलिए खेलते हैं क्योंकि ये लोग बिलीव करते हैं इनके फर्स्ट बुलेट पे, क्योंकि अगर वो फर्स्ट बुलेट बंदे पे लग जाता है बंदे के then they are dead and you won. But वहीं अगर नहीं लगता then वो पीछे हटते हैं then वापस एम करते हैं, क्योंकि पहले बुलेट के बाद अगर तुम शूट करते जाते हो then phantom का ही ज्यादा अपर हैंड है, मगर vandal एंड phantom में से पहला बुलेट सिर्फ vandal को मिलती है, that's why they focus on this. पर मैं एंड तुम एंड बहुत सारे लोग का ऐसा है कि पहला बुलेट हेड पे नहीं लगता है एंड उसके बाद जो बुलेट्स है वो तुम जानते हो कितना हार्ड होता है कंट्रोल करना एज अ vandal यूजर। लेकिन वहीं तुम phantom चलाओगे तो तुम कंट्रोल कर लोगे एंड बहुत चांसेस है कि तुम बंदे को मार भी सकते हो। सो मेरा आंसर हुआ कि तुम्हें phantom खेलना चाहिए। अब ये चीज तो होगी मेरी ओपिनियन, पर मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे अपना ओपिनियन दो कि phantom डब्ल्यू या फिर vandal डब्ल्यू, एंड एक रीजन भी देना कि तुम्हें क्यों अच्छा लगता है। एंड मैं काउंटिंग करूंगा ताकि मुझे पता चले कि मेरी ऑडियंस को ज्यादा vandal पसंद है कि phantom पसंद है। So till then stay safe, goodbye.